Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ व्रत वाले चटपटे आलू की रेसिपी। ये आलू बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं और बहुत ही खाने में अच्छे लगते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं और साथ ही में बहुत ही फीलिंग भी है। तो चलिए फिर इन टेम्पटिंग से चटपटे व्रत वाले आलू को बनाना शुरू करते हैं। तो आलू बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में ऐड करूँगी मैं यहाँ दो चम्मच देसी घी। अगर आप व्रत में ऑयल का यूज करते हैं तो आप ऑयल में भी इन आलू को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब घी अच्छे से मेल्ट हो गया है और मैं यहाँ ऐड करने वाली हूँ ये दो बड़ी चम्मच पीनट्स यानी कि मूंगफली की गिरी। और मूंगफली की गिरी मैंने बिना छिलके वाली ली है, अगर आपके पास छिलके वाली मूंगफली की गिरी हो तो आप उसका यूज भी कर सकते हो। और अब इन मूंगफली को मैं ऐसे बीच-बीच में चलाते हुए करीब दो से तीन मिनट तक रोस्ट करूँगी या फिर जब तक जब तक कि मूंगफली अच्छे से रोस्ट ना हो जाए। और अगर आपके पास पहले से ही रोस्टेड पीनट्स अवेलेबल हो तो आप उनका यूज कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास पीनट्स नहीं हैं तो आप बिना पीनट्स के भी इन आलू को बनाकर तैयार कर सकते हो। लेकिन आलू के साथ पीनट्स का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने ऐड किया है। तो आप देख सकते हो पीनट्स हल्का सुनहरी कलर का हो गई है, इसका मतलब ये अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो मैं इनको प्लेट पर निकाल लूँगी और साइड में रख देंगे क्योंकि हम इनको बाद में ऐड करेंगे। और इस बचे हुए घी में ही मैं ऐड कर दूँगी डेढ़ चम्मच के आसपास जीरा। और मैं इस रेसिपी में वे सारी चीज़ें यूज कर रही हूँ जो कि जनरली व्रत में खाई जाती है, लेकिन अगर इनमें से किसी भी चीज़ का यूज आप व्रत में नहीं करते हो तो आप उसको स्किप कर सकते हो। और जीरे के साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और आधा चम्मच काली मिर्च। और हरी मिर्च और काली मिर्च डालने के बाद भी मैं इसको वैसे थोड़ा सा चला लूँगी और इसको हम तब तक भून लेंगे जब तक कि जीरा सुनहरी कलर का नहीं हो जाएगा। और जैसे ही जीरा सुनहरी कलर का हो गया है तो मैंने इसमें ऐड किया है ये तीन मीडियम साइज़ के आलू जिनको मैंने उबाल कर लिया था। आलू को मैंने दो से तीन विसिल आने तक बॉईल कर लिया था और उसके बाद मैंने इसको ऐसे कट कर लिया है। और आलू के साथ मैं एक बार ऐसे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूंगी और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। और मैं यहाँ सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ जो कि जनरली व्रत में खाया जाता है, लेकिन अगर आप व्रत में नमक नहीं खाते हैं तो आप इस नमक को स्किप भी कर सकते हैं। बिना नमक के भी ये आलू अच्छे लगते हैं क्योंकि ये बहुत ही चटपटे बनकर तैयार होते हैं, तो आप इनको बिना नमक के भी बना सकते हो। तो नमक डालने के बाद मैंने नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया है और गैस का फ्लेम हमारा अभी भी मीडियम ही है। और मीडियम फ्लेम पर इन आलू को अब हम बीच-बीच में चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक पका लेंगे, जिससे कि आलू भी घी के साथ अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और साथ ही में नमक भी इनमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये आलू बहुत ही झटपट बनकर तैयार होते हैं और अगर आपके पास पहले से ही आलू बॉईल है तो आप इसको विद इन फाइव मिनट बनाकर तैयार कर लूँगे। तो करीब तीन मिनट बाद मैंने इसमें अब ये पीनट्स भी डाल दिया जिनको हमने ड्राई रोस्ट किया था और पीनट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया। और पीनट्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है और हाई फ्लेम पर हम इसको अब लगातार चलाते हुए बस एक से दो मिनट और फ्राई करेंगे, जिससे कि आलू थोड़े से क्रिस्पी हो जाएँगे और क्रिस्पी आलू और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और अब बस बिल्कुल लास्ट में मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो कि इस रेसिपी को और भी ज़्यादा टेम्पटिंग बनाएगा और हरा धनिया का टेस्ट भी आलू में बहुत ही अच्छा लगता है और हरा धनिया को डालकर मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। और अब इन गर्मा गर्म चटपटे जीरा आलू को हम सर्व करेंगे। और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा क्योंकि बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही फीलिंग है और सबसे अच्छी बात है कि बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। और आप देख सकते हो कि मैंने इनको प्लेट में सर्व कर लिया है और सर्व करने के बाद भी मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर ऐसे डाल दूँगी और इसी के साथ मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी ये कुछ अनार के दाने जो कि इस रेसिपी को और भी ज़्यादा टेम्पटिंग बनाएँगे और साथ ही में जब अनार के दाने हम खाते हुए बीच में आलू के साथ आते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे भी लगते हैं। और मैं इन आलू को सर्व करने वाली हूँ जीरा रायता के साथ और ये भी व्रत वाला जीरा रायता मैंने बनाकर तैयार किया है और जीरा रायता और जीरा आलू का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपके आलू कैसे बनते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और साथ ही में अगर ये आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।